हेलो दोस्तों, आप सारे व्यूअर्स का बहुत बहुत स्वागत है। एक बार फिर से इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात कर लेते हैं अपने सेक्शनल टेस्ट की। आर ओ 2016 का जो ग्रुप चल रहा है हमारा पेड ग्रुप, उसका सेक्शनल टेस्ट नंबर वन करेंगे। आज Science का सेक्शन हमने लिया है। ऐसे ही आगे सेक्शनल टेस्ट आपको मिलते रहेंगे, यूट्यूब पर भी आप लोग देख रहे होंगे। आप इसको अटेम्प्ट कर लीजिएगा, पेड ग्रुप वाले इसको अटेम्प्ट कर चुके होंगे। आइए इसका एक्सप्लेनेशन वीडियो बना लेते हैं। अगर आपको हमारा पेड ग्रुप ज्वाइन करना है तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो आइए पहला हमारा क्वेश्चन देखते हैं। तो पहला स्टेटमेंट है यहाँ पर कि प्रोसेस जिससे हम कॉटन निकालते हैं सीड से, उसको गिनिंग कहते हैं क्या? हाँ ये सही है, प्रोसेस को गिनिंग ही कहा जाता है। तो पहला स्टेटमेंट करेक्ट। वीविंग जब यार्न की करते हैं तो हमको एक फैब्रिक मिलता है, यानी कि कपड़ा मिलता है धागे की बुनाई से, तो ये भी सही है यहाँ पर। अगला है silk fibre is obtained from a stem of a plant. तो सिल्क फाइबर एक नेचुरल फाइबर है ही नहीं है, एनिमल फाइबर है, ठीक है। हम लोग जो है मलबरी लीफ में रहने वाले सिल्क वॉर्म से इसको एक्सट्रैक्ट करते हैं, तो ये हमारा आंसर नहीं होगा, ये गलत। पॉलिस्टर जो है एक सिंथेटिक फाइबर, नेचुरल नहीं है। कौन सा यहाँ पर हमारा करेक्ट होगा? इनकरेक्ट वाला बताना है, तो थ्री और फोर यहाँ पर इनकरेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। ठीक, आगे हमारा क्वेश्चन है, आगे हमारा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। वर्मी कंपोस्टिंग जो है ब्लैक वॉर्म से की जाती है, ठीक है, इसके द्वारा होती है। क्या ये सही है? नहीं है, क्योंकि वर्मी कंपोस्टिंग होती है हमेशा रेड वॉर्म से, तो ये वाला स्टेटमेंट हमारा इनकरेक्ट हो गया। दूसरा स्टेटमेंट है कि the food synthesised by the plant is stored as carbohydrates and proteins. तो ये वाला आंसर भी आपका गलत हो गया, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट के फॉर्म में, ग्लूकोज के फॉर्म में प्लांट्स जो है स्टोर करते हैं अपने पार्ट्स में, लीव्स वगैरह में, लेकिन प्रोटीन्स के फॉर्म में नहीं स्टोर करते हैं। स्टेटमेंट नंबर वन गलत, दो गलत। तीसरा स्टेटमेंट है the algae provides water and shelter to fungus in lichen symbiosis. तो आपको बता दें कि लाइकन सिम्बायोसिस होता है एल्गी का और फंगस का, एल्गी प्लस फंजाई, लेकिन यहाँ पर उल्टा लिखा हुआ है, एल्गी वाटर और शेल्टर नहीं देता है। कौन देता है वाटर शेल्टर? फंगाई देता है। एल्गी क्या करता है? फूड देता है, ठीक है, एल्गी फूड देता है, फंगाई एल्गी को क्या देता है? वाटर और शेल्टर। तो ये वाला भी इनकरेक्ट हो गया। बाइल डाइजेस्ट फैट, हाँ बिल्कुल सही है, फैट और प्रोटीन्स डाइजेस्ट करता है पित्त रस यानी कि बाइल जूस। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर इनकरेक्ट बताना है, तो वन टू थ्री इनकरेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है कि कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, इन कथनों पर विचार करना है। Heat transfer in vacuum can be done by radiation, silk fibres are obtained from pupa stage of silk worm. कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर गलत है, इनकरेक्ट है, बताना एक बार फिर से। तो वैक्यूम में रेडिएशन से हीट ट्रांसफर हो सकता है, क्योंकि रेडिएशन को मीडियम की जरूरत नहीं पड़ती है, does not require a medium. तो ये वाला हमारा स्टेटमेंट सही है। सिल्क वॉर्म जो है प्यूपा स्टेज में जब सिल्क वॉर्म आ जाता है तो कुकून जो बन जाता है उसके अराउंड, कुकून को रीलिंग करके निकाल लिया जाता है।
ठीक है, यार्न बनाने के लिए फिर उससे फैब्रिक बनाया जाता है। तो दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। इनकरेक्ट कौन सा है? कोई नहीं, नन ऑफ द अबव, ऊपर में से कोई भी गलत नहीं है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। आगे हमारा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कथनों में कौन सा सही ढंग से मेल नहीं खाता है, सुमेलित नहीं है। इंडिकेटर यहाँ पर दिया हुआ है और हमको क्या देखने को मिलेगा? Observation. China rose, China rose क्या ग्रीन हो जाता है एसिडिक सोल्यूशन में? नहीं, ये ग्रीन किसमें होता है? बेसिक सोल्यूशन में। ये हो गया गलत। एसिडिक में क्या होता है? चाइना रोज मेजेंटा हो जाता है, ध्यान रखिएगा, मेजेंटा। लाइकेन ब्लू हो जाता है बेसिक सोल्यूशन में, सही है, ठीक है। और फिनोप्थिलीन क्या कलरलेस रहता है बेसिक सोल्यूशन में? नहीं, कलरलेस किसमें होता है? फिनोप्थिलीन एसिडिक सोल्यूशन में। तो हमारा कौन कौन सा यहाँ पर नॉट करेक्टली मैच्ड है? पहला और तीसरा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम। आगे हमारा क्वेश्चन है कि कौन सा ध्रुवीय क्षेत्रों में आपको देखने को मिलेगा। एनसीईआरटी क्वेश्चन है। यहाँ पर ध्रुवी, ध्रुवीय क्षेत्रों यानी पोलर रीजन में, ठंडे क्षेत्रों में आपको क्या देखने को मिलेंगे? रेनडियर भी मिलेंगे, मस्क भी मिलेंगे, सील भी मिलेंगी। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही है, ऑल ऑफ द अबव, उपरोक्त में से सभी। अगला क्वेश्चन इसी से मिलता जुलता, ध्रुवीय क्षेत्रों में निम्नलिखित में से कौन सा नहीं पाया जाता है? ठीक है, कौन सा अब नहीं पाया जाता है? टूकन नहीं मिलेगा, लायन टेल्ड मकॉक भी नहीं मिलेगा और रेड आइड फ्रॉग भी नहीं मिलेगा, क्योंकि ये सब कहाँ पर मिलेंगे? ट्रॉपिकल रीजन्स में मिलेंगे, है ना, ट्रॉपिकल रीजन्स। तो ऑल ऑफ द अबव, ये कोई नहीं पाया जाएगा, ये सब ट्रॉपिकल में मिलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि ध्रुवीय क्षेत्रों के जानवरों में निम्नलिखित में से कौन सा आ, अनुकूलन नहीं देखा जाता है, अडेप्टेशन कौन सा नहीं देखा जाता है, ये बताना है हमको। तो पोलर बियर में फर होता है, कोई भी मतलब जो ठंडे प्रदेश में रहेगा उसमें फर होगा, उसमें थिक लेयर होगा स्किन के नीचे जिससे उसको हीट मिलती रहे। तो ये दोनों चीज़ें जो है कोल्ड से बचाने के लिए हैं। पोलर में रीजन में कोल्ड बहुत होता है, तो कोल्ड से बचाने के लिए। स्ट्रॉन्ग सेंस ऑफ स्मेल ये पोलर बियर में पाया जाता है। सेंसिटिव हियरिंग जो है ये आपको किस में मिलती है? आप थोड़ा अंदाजा लगाइए कि ये चीज़ किससे जुड़ी हुई है, टाइगर से जुड़ी हुई है या आपकी लॉयन से जुड़ी हुई है। ज़्यादा दूर ना जाइए तो घर में जो बिलैया होती है बहुत जल्दी सुन लेती है, उसके कान जो है तुरंत खड़े होते हैं, कोई भी चूहा या फिर कोई भी इधर से उधर से निकलता है तो, ठीक है। तो ये सब जो है सुनने में संवेदनशील, ये ट्रॉपिकल रीजन्स के जानवरों में देखने को मिलता है, पोलर में नहीं मिलता है। आगे हमारा क्वेश्चन है कि कोई, कोई मांसाहारी जंतु जिसके शरीर पर धारियां हैं अपने शिकार को पकड़ते समय बहुत तेजी से भागता है, ये कहाँ पर मिलेगा? तो आपको ये कहाँ पर मिलेगा? ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका सही है। आगे हमारा क्वेश्चन है कि सूची एक से सूची दो को मिलाना है आपको और बताना है कि आ, हाँ ये कोड से मिलाना है। फिर क्या यहाँ पर सही होगा? तो बैरोग्राफ का, बैरोग्राफ का इस्तेमाल क्या होता है? एटमॉस्फेरिक प्रेशर मापने में। फैथोमीटर का क्या इस्तेमाल होता है? सी की डेप्थ नापने में, ठीक है, ओशियन सी की डेप्थ मापने में फैथोमीटर का इस्तेमाल होता है। सिस्मोग्राफ का इस्तेमाल किसमें होता है? आपका अर्थक्वेक की इंटेंसिटी मेजर करने के लिए अल्टीमीटर हाइट से संबंधित है। तो कौन सा हमारा यहाँ पर सही कोड बनेगा? सी, ऑप्शन नंबर सी।
आगे बढ़ते हैं हम। अगला हमारा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है, कौन सा सही सुमेलित नहीं है ये बताना है, ठीक है। तो सुमेलित कौन सा नहीं है? इम्पल्स। इम्पल्स का ये नहीं होगा, ठीक है। इम्पल्स का सही यूनिट क्या है आप लोग हमको कमेंट करके बताइए, कमेंट कीजिए कि क्या इम्पल्स का यहाँ पर, अ, फिजिकल क्वांटिटी होती है, मतलब ऐसा यूनिट क्या होती है इम्पल्स की, बताइए। किस भौतिक परिमाप को, अ, को किसी पिंड के संवेग और वेग के अनुपात में दर्शाया जाता है, यानी कि, अ, physical quantity represented by ratio of momentum and velocity. Momentum और वेलोसिटी का जो आपका अनुपात बनता है वो मास होता है, ठीक है, option number A. P is equal to M V आपने पढ़ा है। अब यहाँ पर एम को इधर रख दिया और पी और वी आ गया। पी का मतलब मोमेंटम और वेलोसिटी का मतलब वी का मतलब वेलोसिटी, तो ये रेशियो बन गया और ये हमारा आंसर हो गया। अगला क्या है? अभ्रक। व्हाट इज अभ्रक? माइका क्या है? तो माइका गुड कंडक्टर होता है हीट का, बैड कंडक्टर होता है इलेक्ट्रिसिटी का। ये कई बार जो है रिपीटेड क्वेश्चन है, मतलब बहुत बार पूछा जाता है जहां भी Science आती है। ऑप्शन नंबर सी ये रिपीटेड है। अब सही मिलान करना है यहाँ पर। आप ध्यान रखिएगा कि बहुत नॉर्मल मिलान नहीं आते, मिलान थोड़े से टफ आएंगे, तो हर चीज़ की लिस्टिंग बहुत ध्यान से पढ़िएगा। पेलाग्रा किससे होती है? पेलाग्रा होती है नियासिन की कमी से। गोइटर किससे होता है? आयोडीन की कमी से। और माइक्रोसिटिक अमेनिया, अ, एनीमिया किससे हो जाएगी? ये होती है आयरन की कमी से। और, अ, परनीशियस एनीमिया किससे होती है? विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से। तो हमारा सही क्या मैच करेगा? ये ए मैच करेगा, ठीक है। आगे हमारा क्वेश्चन है, अ, क्रायोजेनिक तापमान क्या होता है? व्हाट इज क्रायोजेनिक टेम्परेचर? तो below minus one fifty degree centigrade ये होता है cryogenic temperature, option number D. अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। Geothermal energy is a non conventional energy source, गोबर कंटेन्स मेनली मीथेन, ठीक है, coal, petroleum, natural gas और फॉसिल फ्यूल्स। तो तीनों स्टेटमेंट हमारे यहाँ पर सही है। गोबर गैस में मेनली मीथेन होती है, गोबर भी मेनली मीथेन होती है, ये हम मान सकते हैं सही। ऑल ऑफ द अबव यहाँ पर हमारे करेक्ट चले जाएंगे। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है, ठीक है, कौन सा एक सही सुमेलित नहीं बताना है। तो एंट-, अ, एंटीपायरेटिक ड्रग जो है ये पैरासीटामोल नहीं है, ये हमारे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। अच्छा माफ कीजिएगा, यहाँ पर बताना है कौन सा सही मिलाया गया है। हाँ, पैरासीटामोल एंटीपायरेटिक ड्रग है क्योंकि बुखार में इसको दिया जाता है, एंटीसेप्टिक एस्पिरिन नहीं है, एंटी फोमिंग कैल्सीफेरॉल नहीं है और एंटी, अ, एंट्रैक्टिक ये पॉलीएमाइड अ, सिलिकॉन नहीं है। सही कौन सा है खाली? हमारा option number B, option number B paracetamol क्या है? एंटीपायरेटिक ड्रग, बुखार में दी जाती है। निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही नहीं मिलाया गया? स्मॉल पॉक्स एडवर्ड जेनर सही है, अ, रेडियम मैडम क्यूरी सही है, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग पेनिसिलिन सही है, रोएंटजन जो है इनको एक्सरे से जोड़ना चाहिए, डायनामाइट से नहीं। डायनामाइट से हम किसको जोड़ते हैं या आप पर छोड़ दे रहे हैं हम, बताइए कमेंट करके।
अगला क्वेश्चन है कि रस्टिंग ऑफ आयरन में क्या होता है? जंग लगने की स्थिति में पहले बढ़ता है वेट, ठीक है। कुछ लोग सोच लेते हैं कि अगर लोहा जंग बन के झड़ जाएगा तो घट जाएगा, डायरेक्ट लगा देते हैं। आयोग इसको नहीं मानता है, पहले इंक्रीज ही होता है वेट, ऑक्साइड वगैरह जम जाते हैं, फिर जब झड़ जाएगा तब डिक्रीज होता है आयरन में वेट। अगला क्वेश्चन है कि आपको फिर से सब्सटेंस और उनके एप्लीकेशन से मिलाना है कि कौन से पदार्थ का उपयोग क्या हो सकता है, ठीक है। नियोप्रीन का उपयोग करेंगे सिंथेटिक रबर में। फ्रियॉन का इस्तेमाल कहाँ पर करते हैं? फ्रियॉन का इस्तेमाल करते हैं फायर एक्सटिंग्विशर, सॉरी रेफ्रिजरेंट में। और सी सी एल थ्री यानी कार्बन टेट्राक्लोराइड का इस्तेमाल किसमें करते हैं? फायर एक्सटिंग्विशर में। टेट्राइथाइल लेड एक एंटी नॉकिंग एजेंट होता है, पेट्रोल में मिलाया जाता है जिससे कार्बोरेटर से कट कट की आवाज़ ना आए, ठीक है। हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा? बी, यानी सही जो है एक दूसरे के सामने मिलाए गए हैं, ठीक है, याद कर लीजिएगा ये सब। अगला है अनुवांशिक बीमारी कौन सी नहीं है? Which of the following is not a genetic disease? तो हो जाएगा night blindness, option number D, क्योंकि ये तो आपकी डेफिशिएंसी डिसीज है ना। अगला क्वेश्चन है कि bioaccumulation refers to the increase in concentration of a substance in certain tissues of organisms body, ठीक है। बायो एक्युमुलेशन में पदार्थ की सांद्रता बढ़ जाती है किसी लिविंग एनिमल या ह्यूमन के टिश्यू में। बायोमैग्निफिकेशन और बायो एक्युमुलेशन हार्मफुल हो सकते हैं, बिल्कुल सही बात है, दोनों ही यहाँ पर सही है, ऑप्शन नंबर सी बोथ। अगला क्वेश्चन है हमारा, पीएच लेवल क्या होता है नॉर्मल पर्सन का ब्लड में? पीएच लेवल क्या होता है? पीएच लेवल होता है 7.35 से लेकर 7.45 तक। ये वैल्यू याद कर लीजिए, ये आ सकता है एग्जाम में। थैलेसीमिया एक वंशानुगत बीमारी है, इसको, ये जो है किसको प्रभावित करती है? थैलेसीमिया में होता क्या है? ब्लड, और वो भी मेनली आरबीसीज को प्रभावित करती है, ठीक है, आरबीसीज। अगला क्वेश्चन है hard water is not suitable for. तो हार्ड वाटर जो है किसके लिए सुटेबल नहीं होता है? इरिगेटिंग के लिए नहीं सुटेबल है, ड्रिंकिंग बिल्कुल कर ही नहीं सकते हार्ड वाटर को, वॉशिंग क्लोथ्स भी नहीं कर सकते क्योंकि हार्ड वाटर जो है झाग नहीं बनाएगा। तो यहाँ पर नॉट सुटेबल है ऑल ऑफ द अबव के लिए, हार्ड वाटर से हम कुछ नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है फोटोसिंथेसिस में होता क्या है? फोटोसिंथेसिस में क्या होता है? इसमें सोलर एनर्जी जो है ये पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। और जब प्लांट को चाहिए वो उसको यूज कर लेता है पोटेंशियल को काइनेटिक में। एंजाइना पेक्टोरिस एक विकार है, किसमें मालफंक्शन कर देता है, हमारे किस भाग में? हार्ट में करता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी।
अगला क्वेश्चन है match the correct, match correctly, इसको सही से मिलाए, आ, सही से मिलाना है। तो अनीमिया किससे होता है? अनीमिया होता है फॉलिक एसिड की कमी से। बेरी बेरी किससे होता है? विटामिन बी वन की कमी से। रिकेट्स किससे होता है? विटामिन डी की कमी से। और, अ, निक्टलोपिया किससे होता है? विटामिन ए की कमी से। हम इसको कैसे मिलाएंगे? ऑप्शन नंबर बी के हिसाब से, इस तरीके से। आगे हमारा क्वेश्चन है कि, अ, रेडियो आइसोटॉप, अ, ब्लड कैंसर को रोकने में या उसको डिटेक्ट करने में इस्तेमाल किया जाता है, उसका नाम क्या है आइसोटॉप का? वो है कोबाल्ट 60, ऑप्शन नंबर ए। आपको बताना है रेडियो आइसोटोप और उसका डायग्नोस्टिक यूज क्या है, कहाँ कहाँ पर यूज है, ठीक है। तो इसमें आप देखें अगर आर्सेनिक 74 का इस्तेमाल किसमें होता है? इसका इस्तेमाल होता है ट्यूमर में। कोबाल्ट 60 इसका हम देख ही चुके हैं कैंसर के लिए। आयोडीन 131 इसका इस्तेमाल कहाँ पर होता है? एक्टिविटी ऑफ थायराइड ग्लैंड इसकी चेक करने के लिए, और सोडियम 24 ब्लड डिसऑर्डर के लिए। हमारा सही क्रम क्या बनेगा यहाँ पर? ऑप्शन नंबर ए के हिसाब से, ऑप्शन नंबर ए। आगे हमारा क्वेश्चन है फलों और सब्जियों में मोम पायस का उपयोग किस लिए किया जाता है? वैक्स इमल्शन क्यों लगाते हैं फ्रूट और वेजिटेबल में? स्टोरेज लाइफ बढ़ाने के लिए, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, भंडारण जीवन का विस्तार करने के लिए। मच्छरों के बारे में बताना है, मस्कीटोज के बारे में। क्या केवल, अ, फीमेल ब्लड सक करती है? फीमेल के पास जो है बिगर विंग्स होते हैं मेल के, या फिर मेल के बिगर होते हैं फीमेल से? कौन सा करेक्ट है? ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट है, पहला और दूसरा। आ, जो मतलब फीमेल के विंग होते हैं, पंख या पर उन कीड़ों के, तो वो बड़े होते हैं, फीमेल ज़्यादा बड़ी दिखती है मेल से, और केवल फीमेल ब्लड सक करती है, आ, प्लांट का जो जूस है वो सक करता है male. Extra glucose in the body gets converted into glycogen and stored in, तो एक्स्ट्रा ग्लूकोज ग्लाइकोजन में कन्वर्ट हो जाता है, स्टोर किसमें होता है? लीवर में, ऑप्शन नंबर डी। अब सही मिलान करना है हमको। देखिए कभी-कभी ऐसा होता है कि आपको एक ही पता होता है और आप उसको सही मिला सकते हैं। अगर आपको पता है कि सैंड में सिलिकॉन होता है तो आप ये जंग जीत गए, आपने मिला लिया सही से, क्योंकि बी जो है थ्री के साथ और कहीं नहीं मिलाया गया है, ऑप्शन नंबर बी ऐसे सही हो जाएगा। और डायमंड कार्बन का ये भी सभी को पता होगा, क्लास सेवन्थ एनसीईआरटी अगर थोड़ा पढ़ा है कायदे से। बाकी रूबी एल्यूमिनियम से और मार्बल कैल्शियम से, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि हाइड्रोजन बम का सिद्धांत किस पर आधारित है? ये सब आ सकते हैं क्वेश्चन छोटे छोटे। अनकंट्रोल्ड फ्यूजन रिएक्शन पर, ऑप्शन नंबर डी, अनकंट्रोल्ड संलयन प्रक्रिया पर।
एयर बबल जो है वाटर का, वाटर में एयर बबल जो है वो कैसे एक्ट करता है? कनकेव लेंस की तरीके, ऑप्शन नंबर ए, अवतल लेंस की तरह। आर्कियोप्टेरिक्स क्या है? What is Archaeopteryx? जिसने जो है जूलॉजी बॉटनी से ग्रेजुएशन किया उसने बहुत पढ़ा होगा इसको। ये मोस्ट एंशिएंट बर्ड है जुरासिक पीरियड की। हालांकि इसको कनेक्टिंग लिंक भी बताया जाता है। कनेक्टिंग लिंक किसके किसके बीच? रेप्टाइल्स के बीच और बर्ड्स के बीच। ये जो है आप हायर स्टडीज़ में पढ़ते हैं या फिर जो बॉटनी लेते हैं ट्वेल्थ में वो पढ़ते हैं, ठीक है। मोस्ट एंशिएंट बर्ड ही लिखेंगे और इसको हमारे कॉम्पिटिटिव exams में पूछेंगे। तो बैक्टीरियोफेज किसको कहते हैं? What is bacteriophage? ये जेनेटिक इंजीनियरिंग में यूज़ करते हैं इसका। और बैक्टीरियोफेज बेसिकली वायरस हैं जो कि बैक्टीरिया को इफेक्ट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा बोथ सही है, बोथ वन एंड टू। अगला क्वेश्चन है नॉट करेक्टली मैच्ड कौन सा है? एलोवेरा का एंजियोस्पर्म है, सही है। केसिन एक मिल, मिल्क प्रोटीन है, सही है, उसी वजह से सफ़ेद कलर आता है दूध में, ये भी सही है। यीस्ट जो है फर्मेंटेशन काम आता है। निफेंथीस ये पैरासाइटिक एंजियोस्पर्म नहीं है, एक्चुअली है तो एंजियोस्पर्म ही, जो उसका क्लेड है ट्रैकियोफाइट्स एंजियोस्पर्म्स और यूडिकॉट्स में ही आएगा, लेकिन ये पैरासाइटिक नहीं है, परजीवी नहीं है, ये कार्निवोरस है, ठीक है, कार्निवोरस है। आपको बताना है कौन सा आप करेक्टली मैच्ड है, ठीक है। तो इसमें सेकंड वाला अगर आप देखें, ये अच्छा नॉट करेक्टली मैच बताना है, तो कैरेट रूट है, रूट हम लोग खाते हैं, जिंजर की स्टेम खाते हैं, पोटैटो फ्रूट नहीं है, ये भी स्टेम ही है। नॉट करेक्टली मैच हो जाएगा ओनली टू, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। ये carbohydrate, carbohydrate and fat provide energy, proteins help in growth, vitamin helps in protecting against the body. कौन सा सही है? तीनों ही सही है यहाँ पर, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है part of eye which controls the light entering the eye. इसमें बहुत कंफ्यूजन है, कुछ लोग इसको जो है प्यूपिल मानते हैं, कुछ इरिस मानते हैं। अगर आपको मैं प्यूपिल दिया हो तो आप प्यूपिल टिक करिएगा, वरना इरिस इसका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। प्यूपिल वैसे रेगुलेट करता है कि कितनी लाइट जो है एंटर करेगी आई में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि डीपीटी वैक्सीन किसके लिए यूज होती है? एक डिप्थीरिया है, एक पर्ट्यूटिस, पर, पर्ट्यूसिस है और एक टिटनेस है, option number B. The gas use to inflate tyres of an aircraft. जहाज विमान के टायर में भरने वाली जो, अ, हवा है वो कौन सी है? वो नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन भरी जाती है, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है कि new, neutron has negative charge, isotopes have same atomic mass. इसको बताना है कि कौन सा यहाँ पर सही है। इसमें दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर नहीं सही है, none of the above is correct. अगला क्वेश्चन है कि फर्मेंटेशन की खोज किसने की थी? फर्मेंटेशन सबसे पहले खोजा था लुइस पैस्चर ने, option number C. Alexander Fleming को पेनिसिलिन की खोज के लिए जाना जाता है, ये भी कई बार पूछे जाते हैं। एडवर्ड जेनर वैक्सीन की खोज के लिए।
ये सब ध्यान रखना है, ठीक है। और पायरेक्सिडो, अच्छा लिस्ट है, इसको मिलाना है। पायरिडॉक्सिन है, रेटिनॉल है, टोकोफेरॉल है, साइनोकोबालामाइन है। इसमें नॉर्मल भी लिख सकते थे, लेकिन एग्जामिनर आपको कंफ्यूज करने के लिए ऐसे ही जनरली लिख के देते हैं। इसमें बताना है हमको, कोड से मैच कराना है इसमें। तो आपका पायरिड, ये जो है पायरिडॉक्सिन, ये मानसिक बीमारी से संबंधित है। रेटिनॉल ये किससे संबंधित है? ये नेत्र शोथ से संबंधित है। आ, ये कंजक्टिवाइटिस, ये कंजक्टिवाइटिस डिसीज से संबंधित है, ठीक है। टोकोफेरॉल किससे संबंधित है? ये स्टर्लिटी या इनफर्टिलिटी से संबंधित है, मतलब इसकी कमी से स्टर्लिटी हो सकती है मेन में। और साइनोकोबालामाइन किससे संबंधित है? पर्नीशियस एनीमिया से, ऑप्शन नंबर टू। इसको मिलाएंगे किससे? ऑप्शन नंबर सी से, ये सही कोड है इसका। आगे बढ़ते हैं हम लोग। आगे हमारा क्वेश्चन है कि शुष्क जलवायु के अनुकूल पौधों को क्या कहा जाता है? ड्राई क्लाइमेट में जो रहते हैं उनको कहते हैं जीरोफाइट, मरुरिद्ध, ऑप्शन नंबर डी। अगला है बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट के बीच इंटरमीडिएरी बनने का काम कौन करते हैं? ये करते हैं प्रोड्यूसर्स, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है कि अफीम किससे प्राप्त की जाती है? अफीम कैनबिस सटाइवा जो होता है, इसको बोला जाता है इंडियन हेम्प प्लांट। तो लेटेक्स जो, लेटेक्स जो इससे निकलता है चिपचिपा पदार्थ, उसको रोल करते हैं अपने हाथों से, मल मल के निकालते हैं। अनराइप फ्रूट होता है वो, बिना पका हुआ फल से, कच्चे फलों के लेटेक्स से, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है एस एम पी एस का मतलब क्या है? एस एम पी एस का मतलब है switched mode power supply, option number C, switched mode power supply. अगर आपको सेशन अच्छा हुआ तो लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, ताकि और भी वीडियो जो हम लोग यूट्यूब में अपने प्रैक्टिस सेट के डालते रहें। अगर आप ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो नीचे गए, नीचे दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं, कभी भी, दो नंबर है उन्हीं पर कॉल कीजिएगा। इनके अलावा हमारा कोई नंबर नहीं है studyforcivilservices का। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।